तो हेलो एवरीवन, आज हम उप्स के कुछ बेसिक फंडामेंटल कंसेप्ट आपके पास लेकर आए ठीक है? देखिए, इन बेसिक फंडामेंटल कंसेप्ट को करने के बाद आप किसी भी टाइप का government exams, government interview, basic exam interview clear कर लोगे आराम से, क्योंकि आपका फंडामेंटल क्लियर होगा, ठीक है? देखिए, सबसे पहले हम उप्स का ही फुल फॉर्म बताते हैं। उप्स का फुल फॉर्म होता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग सिस्टम, ठीक है? अब सबसे पहले अब उप्स क्या होता है? OOPS is a programming model, एक प्रोग्रामिंग मॉडल होता है that use class and object. वो क्या करता है? Class और ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल करता है, ठीक है? तो उप्स के दो बेसिक कंसेप्ट होते हैं, Class और ऑब्जेक्ट, ठीक है? अब देखिए आगे हम आते हैं, उप्स करता क्या है? तो उप्स ये करता है जो बड़े-बड़े हमारे सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स होते हैं उनको छोटे-छोटे ना रीयूजेबल कोड्स में ब्रेक कर देता है, ठीक है? और जो ये रीयूजेबल कोड्स होते हैं, जो बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स हैं उनके छोटे-छोटे रीयूजेबल कोड्स हैं, उनको आप क्लासेस कहते हो, ठीक है? एक ब्लूप्रिंट होता है, क्लासेस होते हैं, ठीक है? अब आगे आते हैं हम, दो एक हमारे उप्स के फर्स्ट कंसेप्ट थे, जो पहला हमारे उप का प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बना था, ठीक है? तो मैं आपको उसका थोड़ा आइडिया दे देती हूँ कि जो पहला first object oriented programming language था वो साइमुला था, और जो first truly oriented programming language बोला गया है वो स्मॉल टॉक है, ठीक है? आप समझ गए डिफरेंस क्या है? जो साइमुला था वो first object oriented programming language है, ठीक है, क्लियर दैट. बट जो स्मॉल टॉक है वो first truly object oriented programming language है। Truly object oriented programming language का ये कि पूरी तरीके से इसके अंदर जितने भी इसका प्रोग्राम्स जो भी थे वो सब पूरी तरीके से ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड थे, ठीक है। अब आप एक और चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए, जो ये प्रोग्रामिंग मॉडल है ना उप्स का, वो क्या है? वो उसके अंदर कुछ नहीं है, उसके अंदर जो जितनी भी चीज़ें हैं ना, जितनी भी चीज़ें वो सब ऑब्जेक्ट है। तो programming model in which everything is object is object oriented programming language, ठीक है, जिसमें सारी चीज़ें ऑब्जेक्ट हो तभी वो उप्स कंसेप्ट है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। अब आगे आते हैं हम, देखिए उप्स में कुछ पॉपुलर लैंग्वेजेस हैं जैसे कि Java, C sharp, P H P, Python, C plus plus etcetera, ठीक है। देखिए जो हमारा अभी के अभी मैं आपको बताऊँ, अगर जैसे मैं अभी जॉब कर रही हूँ अभी, है ना, तो मैं आपको बताऊँ उप्स लैंग्वेज के सबसे ज़्यादा अभी कनेक्टेड जावा ही है। उप्स लैंग्वेज हम पूरा जैसे कि अगर जो जावा कर रहे हैं, मतलब मेन अभी पॉपुलर में जावा चल रही है, ठीक है। अभी देखिए आगे आते हैं हम, ठीक है। वैसे पॉपुलर लैंग्वेज नॉर्मल अगर हम बोले तो पीएचपी भी लैंग्वेज बहुत पॉपुलर है, क्योंकि ज़्यादातर हर जगह वेबसाइट बनाने के लिए पीएचपी का लोग का इस्तेमाल करते हैं, आसान होता है। पाइथन सबसे आसान होती है, ठीक है। लेकिन अगर हम उप्स लैंग्वेज के रिगार्डिंग बोले तो जावा फेमस होती है, ठीक है। जब भी उप्स की या जावा की बात हो रही हो तो एक दूसरे का इंटरकनेक्ट लोग कर लेते हैं।
आगे हम आते हैं the main of main aim of object oriented programming language. तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का मेन एम क्या होता है, उद्देश्य होता है कि ये क्या करता है, रियल वर्ल्ड एंटिटीज़ बनाता है। अब आप पूछ रहे होंगे रियल वर्ल्ड एंटिटीज़ क्या होता है, तो रियल वर्ल्ड एंटिटीज़ होते हैं जैसे कि अगर सपोज़ ये एक पेन है, देखिए अब दिख रहा है ये एक पेन है, है ना। अब ये रियल वर्ल्ड में एक पेन है, ठीक है, ये इस दुनिया में जहाँ हम रह रहे हैं वहाँ पर ये एक पेन है, ये ऑब्जेक्ट है, एक पेन है, ठीक है। लेकिन मैं चाहती हूँ कि ऐसी कोडिंग लिख दूँ, ऐसी प्रोग्रामिंग लिख दूँ जिसमें इस पूरे पेन का फीचर और इसका फंक्शन सब कुछ इसको एक ऑब्जेक्ट बनाकर अच्छे से एक पेन वाले क्लास में इस ऑब्जेक्ट को मेंशन करके एक अच्छे से इसका एक रियल वर्ल्ड एंटिटी बना दूँ। तो बस उसका वही काम होता है, वो रियल वर्ल्ड एंटिटीज़ बनाता है, ठीक है। अब देखिए आगे हम आते हैं। अब हमने एक बात बोली थी इसके अंदर कि इसके अंदर क्या होता है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग सिस्टम है ये। तो ऑब्जेक्ट तो आपको पता होना चाहिए कि ऑब्जेक्ट कैसे कंसिडर होता है, ऑब्जेक्ट होता क्या है। देखिए ऑब्जेक्ट क्या होता है, कोई भी ऐसी एंटिटी, एंटिटी मतलब कोई भी चीज़, कुछ भी एंटिटी, ठीक है। An entity that has a state, कोई भी एंटिटी जिसका एक स्टेट हो, ठीक है, जैसे कि उसका कोई डाटा हो, डाटा कुछ भी हो सकता है, उसका कलर भी हो सकता है, उसके अंदर कोई क्या नाम है बाइनरी डिजिट कोड बिट भी हो सकता है, ठीक है, और आप समझ लो कि उसकी कोई हाइट हो सकती है। तो बेसिकली कोई एक एंटिटी, कोई भी एंटिटी जिसकी कोई स्टेट हो, कोई कलर हो, ठीक है, कोई हाइट हो, ठीक है, तो वो क्या है कि एक क्या कहते हैं ऑब्जेक्ट में आता है। अब दूसरा क्या विशेषताएँ होती है जो ऑब्जेक्ट बनाती है, वो होता है हैज़ सम बिहेवियर। अब देखो उसका कोई स्टेट तो है, लेकिन अगर उसका कोई बिहेवियर नहीं होगा, बिहेवियर का मतलब होता है कोई फंक्शन परफॉर्म करे वो, ठीक है। जैसे अगर ये पेन है, ठीक है, तो आप समझ लो कि ये हमारा बॉल पेन है, ठीक है, और देखो या इसकी इधर यहाँ पे इसके, इसके अंदर इसकी स्याही होती है, ठीक है, रिफिल होती है। अब ये कि एक स्टेट में है, ये फिजिकल स्टेट में है ना ये, ठीक है, तो ये हो गया। और इसका फंक्शन क्या होता है, लिखना, ठीक है, पेन से हम लिखते हैं, तो ये क्या हो गया, एक ऑब्जेक्ट कंसिडर हो गया, ठीक है। अब एक और बात, ज़रूरी बात निकलती है इससे फिजिकल और लॉजिकल की, कि देखिए ऑब्जेक्ट दो टाइप के हो सकते हैं, फिजिकल हो सकता है, लॉजिकल हो सकता है। फिजिकल ये ऑब्जेक्ट हो गया और इसी कोई प्रोग्रामिंग में बना दूँ मैं तो वो लॉजिकल हो गया, ठीक है। कोई प्रोग्रामिंग का कोड लिख दूँ जिसका अंदर डाटा भी होता है और वो कोई फंक्शन परफॉर्म कर रहा है, है ना, तो क्या हो गया, वो एक लॉजिकल ऑब्जेक्ट भी बन गया, ठीक है। यहाँ तक आप समझ गए, आई होप आप समझ गए हो। आगे हम कंटिन्यू करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था स्टेट क्या होता है, स्टेट रिप्रेजेंट करता है कोई डाटा, ठीक है। डाटा का क्या हो सकता है, कलर भी हो सकता है, कोई इमेज भी हो सकती है, कोई बिट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, ऑफ एन ऑब्जेक्ट, ठीक है। और बिहेवियर क्या करता है, बिहेवियर फंक्शन रिप्रेजेंट करता है, ठीक है।
और बिहेवियर, अब देखिए जब भी स्टेट की बात आएगी ना तुरंत स्ट्राइक कर जाना चाहिए आपके दिमाग में कि वेरिएबल। हमने बहुत सारी कंप्यूटर में प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस सीखी हैं तो हमको पता है वेरिएबल क्या होता है। वेरिएबल क्या होता है, जैसे हम वेरिएबल असाइन कर देते हैं, वेरिएबल बनाते हैं एक्स इक्वल्स टू टेन, तो एक्स की वैल्यू हमने टेन असाइन कर दी, एक्स एक वेरिएबल बना दिया हमने, ठीक है। तो वैसे ही स्टेट वेरिएबल से दिमाग याद आ जाना चाहिए और बिहेवियर मेथड, फंक्शन या मेथड, है ना। अब देखिए आते हैं आगे आइडेंटिटी। अब कोई ऑब्जेक्ट बना तो उसकी आइडेंटिटी एस्पेक्ट को हम समझते।